हैलो फ्रेंट्स मैं हुनी है और आप सभी का वेलकम है आपके ही चैनल पर तो फ्रेंट्स आप लोगोंने कॉमेंट किया था कि एक वीडियो बना दीजिए कि हम अपने हैस्बेंट को बहुती अलग विमें बिर्थडे विश कर सकें तो लिए जी आप लोगों के बीच में वीडियो हाजिर है तो अब इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे बहुती प्यारे प्यारे से बिर्थडे विश्षंपान हैस्बेंट्स तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो friends first हमारा है happy birthday to the king of my heart इसका हिंदी में मतलब है कि मेरे दिल के राजा को जनम दिन की शुब काम नाए यानि मेरे दिल पे जो राज करते हैं उनको जनम दिन की शुब काम नाए तो friends ये phrase बहुत ही छोटा सा है और बहुत ही प्यारा सा है और मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आप इस phrase की जगा अगर हजारों शब्द भी लिख देंगे अपने husband के लिए तो वो फीके पढ़ जाएंगे क्योंकि ये एक लाइन बहुत ही जादा प्यारी है कि happy birthday to the king of my heart तो आप चाहें तो इसे जरूर यूज़ कर सकते हैं अपने husband के लिए तो आएए friends अब next की बात कर लेते हैं इस phrase का हिंदी में मतलब है friends कि आप बहुत ही शानदार है यानि आप बहुत ही ज़्यादा गजब के हैं और आप बहुत ही ज़्यादा गजब के हैं तो आपको पाकर हम बहुत ही ज़्यादा lucky हैं और आपको जनम दिन की शुभ कामना है यानि मेरे husband को जनम दिन की धेशारी शुभ कामना है यहाँ पर hubi का मतलब husband ही होता है तो ये भी बहुत ही प्यारा सा birthday wish है हैस्बेंट के लिए आप चाहें तो यूज कर सकते हैं इस फ्रेज का हिंदी में मतलब है इस दुनिया में सबसे अच्छे इंसान को जनम दिन की धेर सारी शुब काम नाए इस चॉकले केक बिकम स्वेटर रेंड शेर विथ यू इस प्रेज का हिंदी में मतलब है जब भी मैं चॉकलेट या केक या कोई भी मीठी चीज जब आप से बाट कर खाती हूँ यानि आपके साथ मिल बाट कर खाती हूँ तो वो चीज और भी ज़्यादा मीठी हो जाती है और आप हमेशा ही ऐसे स्वीट से रहो प्यारे से रहो और आपको जनम दिन की धेड़ सारी शुक काम ना है इस प्रेस का हिंदी में मतलब है फ्रेंड्स कि ये जो चांद है ये सितारे हैं ये भी मेरे प्यार का इजहार नहीं कर सकते हैं यानि मैं आपको इतना चाहती हूँ कि ये चांद और सितारे भी मेरे प्यार को बया नहीं कर सकते हैं और आपका जनम दिन बहुत ही शानदार हो ये मैं आपके लिए कामना करती हूँ तो ये भी बहुती क्यूट सा फ्रेज है अगर आप चाहें तो इसे भी यूज कर सकते हैं तो आईए फ्रेंड्स अब नेक्ष्ट की बात कर लेते हैं इस फ्रेज का हिंदी में मतलब है फ्रेंड्स कि मैं बहुती ज़्यादा अमीर यानि धनी महिला हूँ या औरत हूँ क्योंकि जो मेरे पती हैं यानि जो मेरे हैस्बेंड हैं वो बहुती ज़्यादा अमीर दिल के हैं अमीर दिल के होने का मतलब है कि वो बहुत ही ज़्यादा आपको मानते हैं चाहते हैं और आपसे प्यार करते हैं इसलिए आप बहुत ही ज़्यादा अमीर हैं यानी बहुत ही ज़्यादा लखी हैं या भाग शाली हैं और आपको आपके जनम दिन पर धेर सारा प्यार तो इस प्रेज का हिंदी में मतलब है फ्रेंड्स कि मैं हर दिन और हर रात ऊपर वाले को यानि इश्वर को धन्यवाद बोलती हूं जिनोंने आप जैसा शांदार पती मुझे दिया और आशा करती हूं यानि कामना करती हूं कि आपके आने वाले सभी दिन मुस्कान से और खुश से भरे हूं और आपको जनम दिन की शुक कामना है तो अब फ्रेंड्स यही से हमारा वीडियो फिनिश होता है आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी नेहा भी पावफुल के नाम से फॉलो कर सकते हैं थैंक्स फॉर वाचिंग लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत पॉलिएगा